अब यहाँ पर देखिए, जो भी स्टूडेंट Class 10th के हैं और 2014 में फर्स्ट सिटिंग में आयोजित हुए मैथमेटिक्स सब्जेक्ट के सभी ऑब्जेक्टिव का सही आंसर की जानना चाहते हैं तो इस वीडियो को अंत तक देख सकते हैं। देखिए, परीक्षा में जो है कि आगामी वार्षिक परीक्षा में क्वेश्चन बैंक का बहुत महत्व होता है। इसलिए महत्व होता है कि अगर आप एक साल का भी क्वेश्चन बैंक देख लेते हैं तो पाँच मार्क आपका फिक्स हो जाता है। अगर आप जो है कि सभी सालों का क्वेश्चन बैंक देख लेते हैं तो अस्सी परसेंट मार्क तो वो आपको क्वेश्चन बैंक से ही आता है, क्वेश्चन आता है। तो आप जो है कि आसानी से अस्सी प्रतिशत चार सौ प्लस मार्क जो है कि प्राप्त कर सकते हैं अगर आप लोग क्वेश्चन बैंक को देख के जाएंगे। और जो भी स्टूडेंट सीरियली तैयारी चाहते हैं तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन को चेक कीजिए, प्लेलिस्ट का लिंक मिलेगा, सीरियली वीडियो को देखिए और तैयारी कीजिए। उसके बाद या नहीं तो आप जो है कि इस चैनल के प्लेलिस्ट को भी चेक कर सकते हैं। अब चलिए एक एक करके सभी हम क्वेश्चन को देखते हैं। ये देखिए 2014 फर्स्ट सीटिंग का जो है कि क्वेश्चन है, इनको हम सॉल्व कर रहे हैं। तो यहाँ पर कह रहा है कि अल्फा तथा बीटा द्विघात समीकरण का ये क्या है, मूल है। यहाँ पर द्विघात समीकरण आपको दिया गया है। तो कह रहा है कि वन बटे अल्फा जोड़ वन बटे बीटा का मान क्या होगा। तो देखिए ये सवाल जो है कि आपको बार बार रिपीट होता है, वन बटे अल्फा जोड़ वन बटे बीटा, विद्यार्थी फंस जाता है। तो इनका जो मान होता है वो होता है माइनस बी बटे सी, माइनस बी बटे सी। तो एक्स में जो गुना, एक्स स्क्वायर में जो गुना होता है, ए का मान होता है ई मान बी, ई मान सी, ए बी सी। तो बी का मान आपको हो गया दो, सी का मान हो गया तीन, तो माइनस दो बटे तीन। तो देखिए माइनस दो बटे तीन, एक का सही ऑप्शन आपको होगा बी, माइनस दो बटे तीन। अगला क्वेश्चन देखिए, कह रहा है कि द्विघात बहुपद एक्स स्क्वायर माइनस थ्री के शून्यक होंगे। तो देखिए इनका शून्यक निकालना है, एक्स स्क्वायर माइनस थ्री का शून्यक मतलब शून्य के बराबर कर दीजिए। हाँ, तीन इधर गया तो एक्स स्क्वायर बराबर क्या हो गया, प्लस तीन, और रूट ये देखिए स्क्वायर हटा तो plus minus root over three. तो एक देखिए एक मान आएगा माइनस में, एक मान आएगा प्लस में, तो दो का सही ऑप्शन आपको होगा B minus root over three और प्लस रूट ओवर थ्री। अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर तीन, कह रहा है कि एक वृत्ताकार पथ पर तीन गो धावक एक ही स्थान से जो है कि दौड़ना प्रारंभ करता है। तो एक चक्कर में देखिए तीन घंटा, चार घंटा और आठ घंटा का समय लगता है। तो तीनों कह रहा है कि एक बिंदु पर, यानी जिस बिंदु से दौड़ना शुरू किया था कब मिलेगा। तो देखिए इस प्रकार के सवाल में आपको एलसीएम निकाल देना है। तो तीन, चार और आठ का एलसीएम क्या होगा आप लोग जानिए, तो चौबीस होगा। तीन चार आठ का एलसीएम निकाल लीजिए, चौबीस होगा। चौबीस घंटा के बाद जो है कि एक स्थान पर मिलेगा। अब अगला देखिए सवाल, तो यहाँ पर देखिए क्या कह रहा है कि क्वेश्चन नंबर चार में कि दो तीन जीरो तीन दो छः का बहुलक होगा। तो बहुलक कह रहा है निकालने के लिए, तो बहुलक निकालने के लिए कह रहा है, तो यहाँ पर देखिए दो तीन जीरो तीन दो छः है इनका बहुलक। तो बहुलक का मतलब होता है कि देखिए परीक्षण में जो संख्या सबसे अधिक बार आता है उसी को हम क्या बोलते हैं, बहुलक बोलते हैं। तो यहाँ पर देखिए बहुलक तो दो एक दो, दो भी दो बार आ रहा है, आने के पश्चात यहाँ पर देखिए तीन भी क्या आ रहा है, दो बार आ रहा है, तो ये दोनों सेम सेम बार आता है, तो बहुलक इनका कह रहा है। तो इनको अगर निकालना चाहेंगे तो दो और तीन को क्या कीजिए, जोड़ दीजिए, तो तीन दो क्या हो गया, पाँच, दो से भाग दीजिए, क्या हो गया, अढ़ाई। तो चार का सही ऑप्शन आपको क्या होगा, डी होगा। अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर पाँच कह रहा है कि दो समान कोणिक त्रिभुजों में, दो समान कोणिक त्रिभुजों में उनकी संगत भुजाओं का अनुपात सदैव समान रहता है, सदैव समान रहता है, किसने कहा? तो देखिए, तो ये तो थेल्स परिमेय है, तो देखिए थेल्स ने कहा था, बार बार ये क्वेश्चन रिपीट होता है, तो थेल्स। उसके बाद देखिए क्वेश्चन नंबर छह कह रहा है कि बिंदुओं, ये देखिए ए चार पाँच है बी छः पाँच को मिलाने वाली रेखा का मध्य बिंदु है, तो मध्य बिंदु निकालने के लिए क्या करेंगे, एक्स वन जोड़ एक्स टू बटे टू होता है, वाई वन जोड़ वाई टू बटे टू होता है, तो चार और छः को जोड़ देंगे दस हो गया, दो से भाग देंगे तो पाँच होगा, फिर पाँच और पाँच को जोड़ देंगे दस हो गया, दो से भाग देंगे तो पाँच होगा, तो पाँच कॉमा पाँच, तो यानी छः का सही ऑप्शन आपको होगा बी, आंसर हो गया पाँच पाँच। क्वेश्चन नंबर सात, यदि किसी वृत्त की त्रिज्या आधी कर दी जाए, वृत्त की त्रिज्या को कह रहा है कि आधा हम कर देंगे, तो पुराने तथा नए वृत्तों के परिधियों का अनुपात क्या होगा? तो पुराने और नए का कह रहा है, तो त्रिज्या हो रहा है आधा, त्रिज्या हो रहा है आधा, तो पुराने और नए, तो पुराने का परिधि टू पाई आर है और नए का जो है कि परिधि क्या हो गया, टू पाई आर बटे टू हो गया, तो टू पाई टू पाई कट गया, आर और आर कट गया, दो पलट के ऊपर चलाएगा चला जाएगा, दो बटे क्या हो गया एक, दो अनुपात एक। तो सात का सही ऑप्शन आपको क्या होगा, बी होगा, दो अनुपात एक। अगला क्वेश्चन देखिए, कह रहा है किसी घटना की प्रायिकता नहीं होती है, तो किसी भी घटना का प्रायिकता माइनस में आपको नहीं होगा, तो आठ का सही ऑप्शन आपको होगा डी। याद रखिए किसी घटना की प्रायिकता ना तो माइनस में होगा ना ही एक से अधिक होगा, तो आठ का सही ऑप्शन आपको हो गया डी। क्वेश्चन नंबर नौ कह रहा है कि रूट ओवर, ये यहाँ पर थोड़ा सा मिटा हुआ है, रूट ओवर टू होगा यहाँ पर, Root over two cos theta बराबर एक, तो थीटा का मान होगा। तो देखिए तो कोस थीटा बराबर आपको क्या हो गया, one by root over two, और कोस कितने डिग्री का मान one by root over two होता है, तो पैंतालीस डिग्री। तो नौ का सही ऑप्शन आपको होगा बी, आंसर हो गया पैंतालीस डिग्री। क्वेश्चन नंबर दस, क्वेश्चन नंबर दस में देखिए कह रहा है कि one plus cot square A और one plus tan square A किसके बराबर होगा। तो देखिए आसान सवाल है, तो one plus cot square A बराबर हम क्या लिखते हैं, cosec square A, cosec square A. One plus tan square A को हम क्या लिखते हैं, सेक स्क्वायर ए। ए तो कोसेक बटे सेक को हम क्या लिखते हैं, वो हम उनको लिखते हैं cot, cot square A. Cot square A का फॉर्मूला होता है कोसेक स्क्वायर ए बटे सेक स्क्वायर ए। तो इसका सही ऑप्शन आपको होगा सी, दस का सही ऑप्शन आपका होगा सी। अब अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिए काफी इजी है। कह रहा है कि सत्रह बटे चौबीस का दशमलव प्रसार होगा, तो सत्रह बटे चौबीस है तो दशमलव प्रसार इसका क्या हो जाएगा, अशांत हो जाएगा, क्योंकि दशमलव प्रसार शांत तभी होगा जब दो और पाँच का अभाज्य गुणनखंड आता है, या तो नीचे में स्पेशल रूप से दो आ जाए या पाँच ही आ जाए तब भी शांत होता है, या नहीं तो आप लोग चाहते हैं तो चौबीस से सत्रह में भाग दे के देखिए पूरी तरह से दशमलव के बाद भी नहीं कटेगा। क्वेश्चन नंबर बारह कह रहा है कि असंगत समीकरण युग्म का डैश हल होता है, तो जो समीकरण असंगत होता है उसका कोई भी हल नहीं होता है, तो इसका होगा इस डैश डैश में भरा जाएगा कोई हल नहीं। क्वेश्चन नंबर तेरह कह रहा है कि चित्र से y का मान ज्ञात कीजिए, तो y का मान ज्ञात करना है, इसका मान ज्ञात करना है, तो मान कैसे ई निकलेगा। तो पहले देखिए ई एक सौ पच्चीस डिग्री है तो ई कोण कितना होगा, तो ई कोण ई कोण मिलाकर के एक सौ अस्सी डिग्री है होता है, तो ई पच्चीस डिग्री आपको है ही, पच्चीस डिग्री है ही, तो एक सौ पच्चीस है तो ई कोण आपका क्या होगा, पचपन डिग्री, पचपन और एक सौ पच्चीस को जोड़िए एक सौ अस्सी डिग्री पूर जाएगा। अब देखिए तो जब ये आपको पचपन डिग्री हो गया तो ई एक प्रकार का त्रिभुज है, तो ये तीनों कोण का योग कितना होगा, एक सौ अस्सी डिग्री, एक सौ अस्सी डिग्री, तो एक सौ अस्सी डिग्री, तो इस कोण का मान कितना होगा, तो सत्तर और पचपन को जोड़ दीजिए, सत्तर पचपन को जोड़ेंगे तो एक सौ पच्चीस होगा, ये भी कोण आपको क्या हो जाएगा, पचपन डिग्री। ये कोण और ये कोण ये एकांतर कोण है तो दोनों आपस में बराबर होता है, तो ये कोण पचपन डिग्री है तो y का मान भी क्या होगा, पचपन डिग्री ही होगा, तो इसमें भरा जाएगा आपको पचपन डिग्री।
अगला क्वेश्चन कह रहा है कि वृत्त की स्पर्श रेखा स्पर्श केंद्र से केंद्र को मिलाने वाली रेखा पर डैश होती है। तो देखिए लंब होती है, वृत्त की जो स्पर्श रेखा होती है स्पर्श बिंदु से केंद्र को मिलाने वाली रेखा पर लंब होती है, यानी नब्बे डिग्री का एंगल बनाती है। तो ई डैश डैश में आपको लंब भरा जाएगा। उसके बाद क्वेश्चन नंबर पंद्रह कह रहा है कि एक्स अक्ष पर स्थित किसी बिंदु y का नियामक क्या होता है। तो एक्स अक्ष पर y का मान क्या होगा, जीरो होगा। Y का नियामक मतलब y का मान, y का मान जीरो होगा, इसलिए यहाँ पर देखिए जीरो दे दिया है, शून्य। अब क्वेश्चन नंबर सोलह कह रहा है कि कार्तीय तल में स्थित किसी बिंदु छः चार के कोटि का मान क्या होगा। तो कोटि एक्स भुज मतलब एक्स का मान, कोटि मतलब y का मान, ये एक्स का मान हो गया, ये y का मान, तो y का मान चार है तो कोटि का मान चार होगा। टेन नब्बे डिग्री माइनस ए बराबर आपको क्या होगा, कोट ए होगा। तो कोट ए देखिए ओट कोट ए यहाँ पर दिया हुआ है, तो यहाँ पर देखिए फिर क्या है अठारह में कह रहा है कि कोट साठ डिग्री, ये यहाँ पर आपको कोट नहीं कोस होगा, कोस साठ डिग्री कोस तीस डिग्री प्लस साइन साठ डिग्री साइन तीस डिग्री का मान होगा। तो देखिए फॉर्मूला पर है cos A cos B plus sine A sine B का फॉर्मूला होता है cos A minus B, cos A minus B होता है, ये फॉर्मूला होता है। तो कोस ए का मान हो गया साठ, बी का मान हो गया तीस, तो साठ माइनस तीस, तो कोस क्या होगा तीस डिग्री। तो कोस तीस डिग्री का मान होता है root over three by two. तो देखिए इसका आंसर भी क्या है root over three by two. तो ये जो है कि डॉट डॉट इसमें root over three by two भरा जाएगा, या नहीं तो आप ऐसे भी निकाल सकते हैं, कोस साठ डिग्री का मान रखिए, फिर कोस तीस डिग्री का मान रखिए, यहाँ पर साइन साठ का साइन तीस का भिन्न का जोड़ निकालिए, तब भी इतना ही आएगा। क्वेश्चन नंबर उन्नीस में देखिए ई ए पी का कह रहा है कि सार्व अंतर निकालिए। तो सार्व अंतर आप जब निकालेंगे तो इस सेकेंड टर्म में से फर्स्ट टर्म को घटा देंगे, तो three plus root over two और माइनस थ्री कर देंगे, तो तीन तीन कट जाएगा, ये रूट ओवर क्या बचेगा टू बचेगा, तो रूट ओवर टू बचेगा, तो यही इसका सार्व अंतर हो गया, तो डॉट डॉट में रूट ओवर टू भरा जाएगा। उसके बाद देखिए बीस में कह रहा है कि प्रथम पांच आभास संख्याओं का माध्य होता है, तो प्रथम पांच आभास संख्या का माध्य कह रहा है, तो पांच गो संख्या को जोड़ करके पांच से भाग दे दीजिए, आभास संख्या को जोड़ना है तो आभास संख्या दो शुरू होता है, तो दो प्लस तीन प्लस पाँच अभाज कर रहा है तो सात, तो एक दो तीन चार हुआ नौ, नौ आपको विषम संख्या है लेकिन आभास संख्या नहीं है, ग्यारह आभास संख्या है, अब पाँच से भाग दीजिए तो तीन दो पाँच, पाँच दस, सात सत्रह, ग्यारह अट्ठाईस, तो अट्ठाईस बटे पाँच, पाँच से भाग देंगे तो पच्चीस पच्चीस पंचाक तीस, तो पाँच दशमलव छः। अभाज्य संख्या किसे कहते हैं? तो वह संख्या जो स्वयं और एक का अलावा दूसरे संख्या से विभाजित नहीं हो उसे ही अभाज्य संख्या कहते हैं। तो अभाज्य संख्या दो से शुरू होता है, तो दो आपका अभाज्य संख्या है, तीन भी आपका अभाज्य संख्या है, क्योंकि तीन भी एक और तीन के अलावा दूसरे से नहीं कटेगा। तो सात के बाद नौ, तो नौ देखिए तीन से कट जाता है, तो इसलिए नौ जो है कि अभाज्य संख्या नहीं है, तो नौ के नौ को हम नहीं लेंगे। ग्यारह अभाज्य संख्या है, तो पाँच गो संख्या को कह रहा है, तो पाँच गो अभाज्य संख्या को जोड़ करके पाँच से भाग दे दीजिए, वही उसका क्या होता है माध्य। तो इस प्रकार से हमने इसमें जितने भी सवाल थे उनको भी खत्म कर दिया है।